इंदौर के तिलक नगर पुलिस ने लूट की योजना बनाते हुए चार आरोपियों को गिरफ्तार किया है। वहीं आरोपियों ने पिछले दो दिनों पूर्व तिलक नगर थाना क्षेत्र में खिलौने की दुकान पर पिस्टल की नोक पर लूट की घटना को अंजाम दिया था। वहीं आज चारों आरोपी एक ज्वेलर्स की दुकान लूटने की योजना बना रहे थे। पुलिस ने मुखबिर की सूचना पर चारों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। बता दें, शहर में लगातार लूट की वारदातें बढ़ रही है और इसी पर अंकुश लगाने एवं नकाबजनों की धरपकड़ करने के उद्देश्य से पुलिस ने एक अभियान भी चलाया है। वहीं पुलिस को मुखबिर से सूचना मिली थी कि कुछ लोग एक स्थान पर एकत्रित होकर तिलक नगर थाना क्षेत्र में स्थित सुरभि ज्वेलर्स को लूटने की योजना बना रहे हैं। इस पर से पुलिस ने तुरंत कार्यवाही करते हुए वहां दबिश दी और वहां से पुलिस ने आदित्य मुरारिया, आनंद शर्मा, अमन वर्मा और रोहित डाबी को गिरफ्तार किया है। इन आरोपियों ने दो दिन पूर्व में भी खिलौने की दुकान में पिस्टल लहराकर लूट की वारदात को अंजाम दिया था। पकड़े गए इन आरोपियों से पूछताछ कर पुलिस और भी कई लूट की वारदातों का खुलासा कर सकती है। पुलिस ने आरोपियों के पास से एक पिस्टल, एक जिंदा कारतूस और लोहे की टॉमी जब्त की।
तेरह तारीख को एक घटना हुई थी जिसमें तीन लोगों ने जो कि हथियार बंद थे एक दुकान में गए और उन्होंने दुकानदार से छः हज़ार रुपये की एक बाइक जो कि खिलौने थी बच्चों की खिलौने थी उसको मांग की और बजाय पैसे देने के उन्होंने पिस्टल दिखा करके उसे लूट ले गए। भले ही खिलौने को छीना हो लेकिन जिस तरीके से घटना हुई थी पिस्टल दिखा करके किसी को धमका करके पुलिस ने इसे तत्काल गंभीरता से लिया।
हम्म हाँ।
इसमें लूट की प्रकरण पंजीबद्ध किया गया। इसमें पूरी टीम अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक और पूरी टीम उसमें तत्काल घटनास्थल पर पहुँची और पुलिस ने अगले छः घंटों में इस पूरे मामले का आरोपियों की पहचान कर ली। हालाँकि उस समय कोई ऐसा सीधा क्लू नहीं था, लेकिन लगातार प्रयासों से पुलिस ने तीनों आरोपियों की पहचान कर ली और आज अभी तीनों आरोपियों को न सिर्फ पकड़ लिया गया है, गिरफ्तार कर लिया गया है, बल्कि उनके पास से वो जो खिलौने को लूटे थे, जो छः हज़ार रुपये जिसकी कीमत थी उसको किया गया है।
ये मत लिखाओ ये लिखो बस कि कोर्ट से कोई जानकारी नहीं मिली ना कोई डिमांड कोई दिक्कत
उनके पास वो पिस्टल भी जब्त कर ली गई है जिसको दिखा करके उन्होंने लूट की है।
हाँ पहले ये चेंज करा लो जल्दी करो।
इसमें अपराधियों में दो अपराधियों के आपराधिक रिकॉर्ड भी हैं और एक अपराधी जो करण करके है उसके कई मामले हैं इस तरीके के, उस पर उसके पुराने रिकॉर्ड और हाल फिलहाल में अगर कोई घटना की हो इसके बारे में पूछताछ की जा रही है।
पिस्टल कहाँ से लाया सर?
पिस्टल इसने अभी पूछताछ की जाएगी, पिस्टल तो अब इसके पास से मिली है, लेकिन इसने अगर किसी से खरीदा है तो उसके बारे में पुलिस जानकारी जुटा रही है।
सर आंटी आ रहा है कोई डांस
गए हैं उस पूरे मामले में अभी और खुलासे होंगे, लेकिन आज अगर हम देखें तो इसमें से आरोपी जो कि यश के साथ जो मुख्य तौर पर सक्रिय था अदनान, उसमें पकड़ा गया है और उसके साथ साथ तीन उसके और साथी जो कि उसके सहयोगी हैं और जो ड्रग पैडलर्स हैं प्रमुख रूप से सारी पूछताछ में उनका नाम आया है, तो उन चारों लोगों को गिरफ्तार किया गया है। उनके पास से उन्होंने किसको किसको बेचा, किसको किसको ट्रैप में फंसा करके अभ्यस्त बनाया, उन चारों लोगों के विरुद्ध पुलिस पूछताछ करके और जानकारी जुटा रही है।